दोस्तों तो फाइनली iQOO 5 series China में लॉन्च हो चुका है। इसमें दो स्मार्टफोन्स लॉन्च हुए हैं और दोनों स्मार्टफोन्स बहुत ही हाई एंड स्पेसिफिकेशंस के साथ लॉन्च हुए हैं और बहुत ही कमाल के फीचर्स भी हैं इन स्मार्टफोन्स में। तो दोस्तों वीडियो में लास्ट तक बने रहिए और मैं इन दोनों स्मार्टफोन्स की आपको पूरी डिटेल्स बताने वाला हूं। और चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों तो चलिए शुरुआत करते हैं दोनों स्मार्टफोन्स के डिस्प्ले से। दोनों ही स्मार्टफोन्स में आपको 6.56 इंच की एक AMOLED display देखने को मिलती है, जिसमें आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट और 240 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट देखने को मिल जाता है। इसमें एस्पेक्ट रेशियो की बात करें तो आपको 20:9 का मिलता है और आपको 1300 नीट्स का पीक ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है। तो स्क्रीन काफ़ी ब्राइट है। तो इसमें आपको P3i colour gamut और HDR10+ वाले फीचर्स का भी सपोर्ट मिल जाता है। तो काफ़ी बेहतरीन डिस्प्ले है। इसमें आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है, साथ में single punch hole selfie camera देखने को मिलता है जो कि लेफ्ट अलाइंड है। और एक डिफरेंस है दोनों स्मार्टफोन्स में, जो iQOO 5 है उसमें आपको एक फ्लैट डिस्प्ले देखने को मिलती है, लेकिन जो प्रो वेरिएंट है उसमें आपको एक कर्व्ड डिस्प्ले देखने को मिलती है। तो ये काफ़ी बेहतरीन डिस्प्ले है दोनों स्मार्टफोन्स का। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं दोनों स्मार्टफोन्स की परफॉर्मेंस की। तो इसमें परफॉर्मेंस आपको एकदम हाई एंड देखने को मिलने वाला है, क्योंकि दोनों ही स्मार्टफोन्स में आपको snapdragon 865 5G वाले चिपसेट देखने को मिलते हैं, जो कि एक ऑक्टा कोर चिपसेट है। दोनों ही स्मार्टफोन्स में आपको LPDDR5 वाले रैम टाइप का सपोर्ट मिलता है और साथ में UFS 3.1 का सपोर्ट मिलता है। तो आपको रीड राइट स्पीड भी काफ़ी फास्ट मिलने वाली है। कुछ अदर फीचर्स की बात करें तो दोनों में आपको लिक्विड कूलिंग टेक्नोलॉजी मिलने वाली है, जिसमें आपको थर्मल कंडक्टिविटी जेल भी देखने को मिलता है। तो आपको फ़ोन बिल्कुल भी हीट नहीं होगा और आप गेमिंग भी बहुत ही अच्छे से कर पाएंगे। बहुत ही हाई एंड गेम आप अल्ट्रा सेटिंग्स में, हाई सेटिंग्स में अच्छे से खेल पाएंगे। प्रोसेसर की बात करें तो ये CPU इसमें आपको 2.8 GHz पर क्लॉक कॉर्टेक्स A77 वाले 4 कोर देखने को मिलते हैं और साथ में ही कॉर्टेक्स A55 वाले 4 कोर देखने को मिलते हैं। GPU की बात करें तो GPU आपको एड्रेनो 650 वाला देखने को मिल जाता है, तो आपको ग्राफिक्स बहुत अच्छे देखने को मिलने वाली है। प्लेटफॉर्म की बात करें तो यह आपको iQOO UI 1.5 पर बेस्ड मिलता है, जो कि Android 10 पर बेस्ड है। तो दोस्तों परफॉर्मेंस तो आपको एकदम हाई एंड मिलने वाली है और इसमें जो प्रोसेसर है वो काफ़ी पावरफुल प्रोसेसर, जिसमें आपको बिल्कुल स्मूथ गेमिंग मिलेगी। साथ में आपको नॉर्मल डे टू लाइफ में तो बिल्कुल भी कोई परेशानी नहीं होने वाली है। तो चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं दोनों स्मार्टफोन्स के कैमरा सेटअप की। तो दोनों में ही आपको प्राइमरी सेंसर मिलता है, वो 50 मेगापिक्सल का मिलता है, जो कि Samsung GN1 है और ये वही सेंसर है जो कि vivo X50 Pro Plus में भी यूज़ हुआ। तो ये सेंसर काफ़ी बेहतरीन है। साथ में आपको दोनों ही में अल्ट्रा वाइड लेंस मिलता है, वो 13 मेगापिक्सल का मिल जाता है। तो आप अच्छे खासे अल्ट्रा वाइड शॉट्स भी ले सकते हैं।
जो थर्ड लेंस है वो दोनों में अलग अलग है। जो iQoo 5 है उसमें आपको 8 मेगापिक्सल का पोर्ट्रेट लेंस मिलता है, वहीं जो प्रो वेरिएंट है उसमें आपको 13 मेगापिक्सल का पेरिस्कोप टेलीफोटो लेंस देखने को मिल जाता है। कुछ अदर फीचर्स की बात करें तो iQoo 5 में आपको EIS मिलता है और ये up to 20x digital zoom support करता है। वहीं प्रो वेरिएंट्स की बात करें तो उसमें आपको OIS मिलता है, साथ में 5x optical zoom और 60x hybrid zoom देखने को मिल जाता है और साथ में इसमें आपको 8K video recording का भी सपोर्ट मिल जाता है। तो ये बहुत ही बेहतरीन कैमरा सेटअप है। फ्रंट कैमरा की बात करें तो फ्रंट में आपको एक पंच होल सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है जो कि आपको 16 मेगापिक्सल का देखने को मिल जाता है। तो कैमरा सेटअप तो बहुत ही दमदार है और बहुत ही बेहतरीन आपको फोटोग्राफ्स और वीडियो रिकॉर्डिंग आप इसमें से कर पाएंगे। दोस्तों अब हम बात करते हैं स्मार्टफोन्स के मोस्ट हाईलाइटिंग फीचर जो है इसकी बैटरी कैपेसिटी और इसके जो फास्ट चार्जिंग कैपेसिटी है। तो iQoo 5 में आपको 4500 mAh की एक मैसिव बैटरी मिलती है जिसमें आपको 55 वाट का फास्ट चार्जिंग मिलता है। लेकिन यहाँ पर जो खास बात है वो है प्रो वेरिएंट में, जिसमें आपको एक 4000 mAh की बैटरी मिलती है जिसमें आपको 120 वाट के फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है। तो ये काफ़ी दमदार स्मार्टफोन है जिसमें आपको बहुत ही बेहतरीन फास्ट चार्जिंग के सपोर्ट भी मिलेगा और कंपनी क्लेम करती है कि ये आपको 15 मिनट में फुल चार्ज कर दे देगा। कुछ अदर फीचर्स की बात करें तो इसमें आपको ड्यूअल 5G SIM मिल जाता है, साथ में वाईफाई 6, ब्लूटूथ 5.1, NFC और एक्स एक्सिस लीनियर मोटर का सपोर्ट मिलता है जो आपको अच्छा हैप्टिक फीडबैक देने में हेल्प करेगा। तो ओवरऑल ये काफ़ी दमदार फ़ोन है जिसमें आपको बहुत ही बेहतरीन बैटरी बैकअप भी देखने को मिल जाएगा। दोस्तों इन स्मार्टफोन्स में एक और बहुत ही हाईलाइटिंग फीचर है वो है इसके स्पीकर्स। इसमें आपको ड्यूअल स्टीरियो स्पीकर्स मिल जाते हैं जिसमें आपको सुपर लीनियर लार्ज एम्पलीट्यूड वाले स्पीकर्स देखने को मिलते हैं जो कि यूनिक सुपर ऑडियो एल्गोरिदम के साथ आते हैं और साथ में आपको हॉक आई डिस्प्ले इन्हेंसमेंट 2.0 भी मिल जाता है। तो ये एक कमाल का फीचर है स्मार्टफोन्स का। इसमें आपको बहुत ही बेहतरीन ऑडियो सपोर्ट देखने को मिलने वाला है और बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस होगा इसमें ऑडियो का। और डिस्प्ले भी आपको बहुत ही अच्छे इंप्रूवमेंट्स दिखेंगे और बहुत ही अच्छे इसमें आपको कलर्स दिखने वाले हैं, बहुत ही पंची कलर दिखने वाले हैं और एमोलेड डिस्प्ले है तो बहुत ही बेहतरीन डिस्प्ले भी आपको अच्छे मिलते हैं स्मार्टफोन में। तो दोस्तों ओवरऑल बात करें तो स्मार्टफोन काफ़ी दमदार है, आपको बहुत ही बेहतरीन फीचर्स के साथ मिलता है। अब देखते हैं इंडिया में कब तक लॉन्च होते हैं, कहा जा रहा है इंडिया में जल्दी लॉन्च होने वाले हैं और देखना ये होगा कि इंडिया में इनकी प्राइसिंग क्या होगी। तो दोस्तों सारी स्पेसिफिकेशंस दोनों स्मार्टफोन्स के हम जान चुके हैं। अब फाइनली बात कर लेते हैं दोनों स्मार्टफोन्स की प्राइस की। तो शुरुआत करते हैं iQoo 5 से। इसमें आपको तीन वेरिएंट्स देखने को मिलते हैं। जो बेस वेरिएंट है 8GB 128GB वो आपको 43,000 का देखने को मिलता है इंडियन करेंसी में कन्वर्ट करने पर। जो 12GB 128GB वाले वेरिएंट है उसकी प्राइस आपको 46,000 के आसपास देखने को मिलेगी और जो हाईएस्ट वेरिएंट है 12GB 256GB उसकी प्राइस आपको 49,000 के आसपास देखने को मिल सकती है। अब प्रो वेरिएंट की बात करें तो उसमें आपको दो वेरिएंट्स देखने को मिलते हैं।
जो बेस वेरिएंट है 8GB 256GB, उसकी प्राइस आपको अप्रॉक्स 54,000 के आसपास देखने को मिलेगी। और जो अपर वेरिएंट है 12GB 256GB, उसकी प्राइस आपको अप्रॉक्स 60,000 के आसपास देखने को मिलने वाली है। तो प्राइस तो काफ़ी अच्छी है। अब स्पेसिफिकेशंस के हिसाब से तो प्राइस अच्छी रखी है कंपनी ने, पर थोड़ी और एग्रेसिव हो सकती थी तो ज़्यादा कंपटीशन दे सकता था मार्केट में। तो दोस्तों ये रही आज की वीडियो, कैसी लगी आपको iQOO 5 series की डिटेल्स और स्पेसिफिकेशंस, आप हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताएं अपनी राय क्या है इन स्मार्टफोन्स के बारे में। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ, और अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Till then have a great day and always keep smiling.